नमस्तों स्वागत है आपका चातर पैलेस के एक नए वीडियो में और आज हम लोग राष्टियर स्वास्तमिशन उत्तर प्रदेश के द्वारा जो आपका पी एच एन ट्यूटर के लिए वेकेंसी आया है उसके बारे में फुल डिटेल बात करेंगे तो बिन आपका समय कवा चलिए वीडियो को प्राड़म करते हैं तो सबसे पहले हम लोग जालने कि आज के वीडियो हो लोग कौन-कौन स्वास्तपुन बिन्दू यानि कि इंपोटेंड पॉइंट से बात करेंगे जिससे की वीडियो में बताएगा यह सारी बात आपको बरिशन से समय में आ जाए तो सबसे पहला बिन्दू हमारा है पोश्ट एंड वेकेंसी दूसरा है इंपोर्टेंड डेट्स थिसरा है एडुकेस्टनल क्वालिफिकेशन एंड एज लिमीट चौता है एप्लिकेशन फ्री और अंतिम यानि की पांचमा है सेलेक्शन प्रोसेस एंड हाव टू आता है एकने से पहले अगर आपको वीडियो अच्छा लगे और हिल्फूल लगे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ऐसे ही उत्तर प्रदेश राष्टे स्वास्त मिशन से जोड़ा हुआ का अपडेट लेने के लिए और उसका नोटिफिकेशन आता उससे जड़ा वी अगर हम यहां पर महत्पूर्ण तिथी की बात करें इंपोर्टेंट डेर्स की बात करें हम लोग तो जो आपका form fill करना start होगा असका date है 11-08-2022 और आपका form fill करने का last date है 21-08-2022 मैं गा date फिर से repeat कर दू कि जो candidate इसके लिए eligible है और form fill करना चाहते हैं वो candidate 11-08-2022 की 11 अगस्त 2022 से लेके 21-08-2022 के बीच में online मिठर से अपना जो form है वो fill कर सकते हैं आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि इसके लिए educational qualification किया है यानकी सक्षनिक योगीता क्या है तो जैसा कि आपको official notification में जानकारी भी दिया गिया है कि आपका सक्षनिक योगीता है बी एस सी नर्स बी ऐसी नर्सिंग या फी पोष्ट बी एसी नर्सिंग या फिद पोस्ट बिए सी नर्सिंग इनर्सिंग किया चाहिए और थिक है और आपके पास कम से कम तीन साल का क्लिनिकल एक्सप्रियंस होना चाहिए किसी में तो लेवर रूम सेट अप में और एमसी एच वार्ड में इस दुनम सको एक में ठीक है या फिर आपके पास एमस्सी नर्सिंग का डेगरी हो चाहिए विच टू एर क्लिनिकल एक्सप्रियंस इन लेवर रूम सेट अप एम सी एच वार ठीक है और यह आपका जो है ना एमस्सी नर्सिंग उसमें आपको हम वहां पर दिखा देंगे आपको प्रूफ के साथ कि इसमें और क्या है और जाके देखते हैं किसके लिए हमारा एज लिमिट याने कि आयू सीमा क्या है तो आयू सीमा की अगर हम बात करें यहां पर तो आपका आयू सीमा है लेस दैन फुर्टी इयर ऑफ एज एज ऑन सारा आर तो हजर बाइस तक आपका जो उम्र हो चालीस साल से कम होना चाहिए और जो हमारे आपको आते हैं आपको कैटेगरी में उनके लिए आपको जो जो चूट रहता है उसका जानकारी आपको आपको अफिस्यल रोटिफिकिशन में बकाईदा दिया हुआ है तो आगे अपको आवेद्शुल के नहीं देना है और अगर हम यहां पर करें तो आपका सेलरी होगा 35,000 रोपया पर मन्त आगे बढ़ते हैं लोग और देखते हैं कि इसके लिए हमें कैसे करना है और हमारा स्लेक्शन प्रोसेस कैसे होगा यान कि चैन प्रकिडिया तो अगर हम लोग करने की बात करें तो लिंक अभी नहीं आया है आपको अपलाय करने के लिए लिंक दो बजे के बाद आएगा दो वजे दो फरके बाद तो आपका जो लिंक है वो जैसे आएगा तो हम डाल देंगा को डिस्किप्शन में वैसे आप भी जाके देख सकते हैं और हम आपको बाद आब जो डॉक्मेंट है अब अब को प्लीट्र क्येगा करेंगे अपने के बाद जब आप इसको करेंगे तो साइज को आप लोग ज्यांसे देखिए इससे की आपका जो वह समिट हो जाए और यहाँ किसे सिग्नेचर में गाली ऐसके स्केन अप लोग उससे कर देज़ेगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आकन को प्रेस कर देज़ेगा डिस्क्रिप्शन में ओफिशियल नोटिफिकेशन का लिंक है उसमें क्लिक किज़ेगा तो आप सब के सामने में एक पीडिया फाइल खोल जाएगा जिसा की आपको डानलोड करना है पीडिया फाइल में सबसे उपर आपको लिखा गया है कि डिटेल एडविटिजमेंट गाडलाइन एंड सेक्शन प्रूसेश फॉर रेकृटमेंट ऑफ पवली के हिल्थ नर्स ट्यूटर यानके पी एचन ट् दिया गया है उसके निचे आपको लिखा गया कि डिट कि आपका जो एप्लिकेशन कव शुरू का फॉर्म फिल करना और एप्लिकेशन के जो क्लोजर डेट है वो कव है तो आपका एप्लिकेशन हुआ लाइव एक ग्यारा आड़ दो जबाइस दो बजे बीम में और एकीस अगर हम यहाँ पर देखें एडुकेशन क्वालिफिकेशन के एलिजबिलिटी क्राइटरेक वारे में तो आपको हम बताया थे हैं कि यहाँ पर डिटेइल डूमें दिखा देंगे लिखा गया आपको देख सकते हैं कि बीस्ट नर्सिंग या फिर पोस्ट बेसिक बीसिक न आपको मसी नर्सिंग विट टू इयर क्लिनिकल एक्स्पिरेंस इन लेवर डूम एंड लेवर रोम सेटप एंड एमसी एचवार्ड और इस में वहला कि एलिजबिलिटीक क्रेक्टर या कि पॉइंट और टू में लिखा गया आपको यहाँ पे रजिस्टर्ड एज नर्स य यानि कि आप लोग जो है जो फॉर्म फिल करने वह नर्स एंड मीड़ाइफ के लिए आप मीड़ाइफ को आपको होना चाहिए और आपके पास जो वैलिड सर्टिफिकेट है वह भी होना चाहिए ठीक है और यहां आपको एज लिमिट है लेस्ने फोटीर्स आफ एस एज ऑ इसका लिस्ट आपको यहां देखना है देखिए इंस्ट्रक्शन डिगार्डिंग अप्लोड डॉक्यूमेंट यहां पर आपको लिखा गया है कि कौन-कौन असा डॉक्यूमेंट आपको यहां पर अप्लोड करना है ठीक है तो फटा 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 सचे जाए को डॉक्यूमेंट आपहकर करेंगे उसका अपको खास जाना हमके ठिक है अगर हमने यहां पर देखते हैं फिर यहां को डिस्कस करें लेते हैं कि कौन-कौन सा यहां स्मिट करना कोई अन्म सी नर्सिंग का मांद सीट फीर संटिफिकेट एज नर्स एड मिड वाइफ फ्रम यूवाइफ पने आपका को अधार कार्ड करने आपको फिर एक्स्प्रियन्स सर्टिफिकेट अगर उसके लिए है आपको चाहिए आर्चन तो उसके लिए आपको का सर्टिफिकेट देना होगा या फिर आपको अपिशल नोटिफिकेशन पी एच एंट ट्यूटर के लिए जो कि आपको उत्तर प्रदेश नेशनल हेल्थ मिशन के द्वारे निकाल गया है और हां यहां जो आपको लिखा गया है रजिस्टर डाइज नर्स एंड मीड़ वाइफ फ्रॉम यूपी नर्स एंड मीड़ वाइ किजिएगा वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट जरू बताएं वीडियो अच्छा लगा होती वीडियो को लाइक कर दें और ऐसे ही करेंट नोटिफिकेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें बिल आकन को प्रेस कर दें और हां कोई जिक्कत हो इस वीडियो से होगा हमें आके दीजिए मिलते हैं किसी नए वीडियों किसी नए टॉपिक के साथ जै हिंद, जै भारत, जै उत्तरपरदेश